हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, हम सबको ईश्वर ने दो ख़ास चीज़ों से नवाजा है। एक से हमारी साँसें चलती हैं तो दूसरी से हमें ज़िंदगी जीने के लिए तरीके मिलते हैं। एक का नाम है दिल और दूसरी चीज़ का नाम है दिमाग। दोनों ही ख्वाब देखते हैं, मंजिल तलाशते हैं और दोनों की उधेड़बुन में ज़िंदगी न जाने कब बीत जाती है। इसी पर आज की मेरी कुछ पंक्तियाँ हैं जो आप सबकी नज़र करना चाहूँगी। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे एक गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मुझे प्रोत्साहन मिलता है आप जब मेरी वीडियोस लाइक और सब्सक्राइब करते हैं तो और भी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने का मन करता है। तो दोस्तों, शुरू करती हूँ। आसमां छूने की तमन्ना है, आसमां छूने की तमन्ना है, डरती हूँ कहीं पैरों से ज़मीं ना खिसक जाए। आसमां छूने की तमन्ना है, डरती हूँ कहीं पैरों से ज़मीं ना खिसक जाए। मन चंचल है कहीं भी उड़ जाता है, मन चंचल है कहीं भी उड़ जाता है, खुद कहीं उड़ जाऊँ कर्म आड़े आता है। बचपन के पंख एक उम्र तक भाते हैं, यौवन में और बड़े हो जाते हैं। सारा आसमां अपना सा लगता है, कहीं जिजीविषा की होड़ है, कहीं ख्वाबों की चटकन का शोर है। बेशक दुनिया जानी पहचानी है, लेकिन जब जब कदम ज़मीं नापने लगें, पीछे छूट जाती चित्कार करती कोई कहानी है। जब जब कदम ज़मीं नापने लगें, पीछे छूट जाती चित्कार करती कोई कहानी है। विश्वास भरा किसी का मिल जाए अगर साथ, विश्वास भरा किसी का मिल जाए अगर साथ, मंजिल पाने को चल पड़े दिल और दिमाग। यकीन भी हो पैरों की ज़मीं कहीं नहीं जाएगी, यकीन भी हो पैरों की ज़मीं कहीं नहीं जाएगी, चित्कला फिर पंख ज़रूर फैलाएगी। बेशक अकेले आए हैं अकेले जाना है, खुशियाँ हों वहाँ जहाँ साज ज़माना है।
बेशक अकेले आए हैं अकेले जाना है, खुशियाँ हों वहाँ जहाँ साथ जमाना है। टूट जाते हैं पंख जब मिलते धोखे हैं, ज़िंदगी जीने के ढंग यहाँ अनोखे हैं। क्यों एक दूसरे को नीचा दिखाने की मची होड़ है? क्यों एक दूसरे को नीचा दिखाने की मची होड़ है? क्या इसे ही जीना कहते हैं या यही जीवन का तोड़ है? तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये रचना? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फिर से विनती करती हूँ, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो डालने के तक आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार, आदाब, राम राम।